दुर्गा पूजा बुराई पर अच्छाई की जीत है मा दुर्गा ने राक्षसों का वर्द कर लोगों को उनसे मुक्ति दिलाई थी कहा जाए तो ये त्योहार पूरी दुनिया में शक्ति का सम्मान करता है बंगालियों के सबसे बड़े तयोहार दुर्गा पूजा ना केवल सिर्वेस्ट बेंगॉल में धूम धाम से मनाई जाती है बलकि इसकी रौनक पूरे भारत वर्ष में देखी जा सकती है इस साल दुर्गा पूजा 4 अक्टूबर से 9 अक्टूबर के बीच देश के विभिन राज्चियों में मनाई चाहेगी अगर आप पहली बार अपने शेहर से निकल कर दूसरे किसी राज्चे में दुर्गा पूजा को देखने की चाहत रखते हैं तो हम आपको बताएंगे कौन-कौन सी खास जगा का आप प्लान बना सकते हैं कोलकाता इसमें कोई शक नहीं कि कोलकाता दुर्गा पूजा के लिए काफी फेमस है ऐसा इसलिए क्योंकि ये धार्मिक उत्सब पश्चे बंगाल का सबसे वड़ा त्योहार माना जाता है जिस तरह कोई शादी शुदा महिला शादी के बाद माई के आती है ठीक उसी तरह लोग मानते हैं कि मा दुर्गा उनके पास आई है इस मौके पर लोग नए-नए कपड़े पहनते हैं और पंडालों में घूमने के लिए जाते हैं कोलकाता में कई फेमस पंडाल है जहां हर साल किसी नए थीम पर पंडाल बनाये जाते हैं अगर आप भी दुर्गा पूजा की असली रौनक देखना चाहते हैं तो कोलकाता जरूर जाए काशी या बनारस कोलकाता या पश्चिम बंगाल के बाद सबसे जादा दुर्गा पूजा बनारस में होती है इसलिए बनारस को मिनी कोलकाता भी कहा जाता है दुर्गापूजा के दौरान अगर आप कुछ अलग अनुभव करना चाहते हैं तो उत्तरप्रदेश के वारणसी की यात्रा कर सकते हैं पश्चिप पंगाल के अलावा भी दुर्गापूजा विविन रूपों में अलग-अलग राज्यों में की जाती है आप इस मौके पर गुजरात के बड़े शहर एहमदाबाद की यात्रा कर सकते हैं आप यहां गुजराती रंग के साथ इस धार्मि महतसव का आनंद ले सकते हैं यहां भी दुर्गापूजा के कई भव्वे पंडाल त्यार किये जाते हैं पश्चिम बंगाल के अलावा असम में भी मा दुर्गा की पूजा काफी धूमधाम से मनाई जाती है यहां भी आप भव्वे पंडाल देख सकते हैं जगा जगा आपको मा दुर्गा के भव्वे पंडाल नजर आएंगे इस दोरान आप कामख्या देवी के मंदिर के भी दर्शन कर सकते हैं दिल्ली में भी नवरात्री और दुर्गा पूजा की अच्छी खासी धूम होती है यहां के दुर्गा पंडालों में भी दर्शन के लिए भारी भीड उम्रती है इसके अलावा दिल्ली में राम लीला भी काफी धूम धाम से मनाई जाती है दिल्ली के बंगाली एरिया सियर पार्क में दुर्गा पूजा की धूम देखने को बंदी है कोलकाता की तरह यहां भी पूजा के पंडालों में काफी भीड होती है